नमस्कार दोस्तों, बड़ी खबर निकल कर आ रही है इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर। जी हां दोस्तों, Supreme Court ने एक बार फिर SBI बैंक को जमकर फटकार लगाई है। दरअसल दोस्तों, Supreme Court ने कहा है कि 21 मार्च तक सारी जानकारी SBI हमें दे दे, इलेक्टोरल बॉन्ड के नंबर भी बताए, चेयरमैन हलफनामा दे और कोई जानकारी नहीं छिपाई है ऐसा उसमें लिख कर दे। यानी कि दोस्तों यहां पर Supreme Court पूरी तरीके से अब SBI के पीछे पड़ चुका है कि वह इलेक्टोरल बॉन्ड की पूरी जानकारी देगी, किस व्यक्ति ने किस राजनीतिक पार्टी को कितना चंदा दिया है, इससे पारदर्शिता आएगी। दरअसल दोस्तों, Supreme Court ने सोमवार यानी कि 18 मार्च को SBI से कहा है कि वह इलेक्टोरल बॉन्ड से जुड़ी हर जानकारी 21 मार्च तक दे दे। Supreme Court ने नए आदेश में उन यूनिक बॉन्ड नंबर्स के खुलासे का भी आदेश दिया जिसके जरिए बॉन्ड खरीदने वाले और फंड पाने वाले राजनीतिक पार्टी का लिंक पता चल सके। Supreme Court ने कहा है कि 21 मार्च के शाम 5 बजे तक SBI के चेयरमैन एक affidavit भी दाखिल करें कि उन्होंने सारी जानकारी सही सही दे दी है। CJI चंद्रचूड़ की बेंच ने कहा कि सीबीआई जानकारियों का खुलासा करते वक्त सेलेक्टिव नहीं हो सकता, इसके लिए आप हमारे आदेश का इंतजार न करें। CJI ने कहा कि SBI चाहती है कि हम ही उसे बताएं किसका खुलासा करना है, तब वे बताएंगे, ये रवैया सही नहीं है। बॉन्ड के यूनिक नंबर्स न होने पर कोर्ट ने 16 मार्च को State Bank of India यानी कि SBI को नोटिस देकर 18 मार्च तक जवाब मांगा था। कोर्ट ने चुनाव आयोग को भी SBI से मिली जानकारी तुरंत अपलोड करने के निर्देश दिए हैं। वहीं दोस्तों, बेंच ने 11 मार्च के फैसले में SBI को बॉन्ड की पूरी डिटेल देने का निर्देश दिया था। हालांकि SBI ने सिर्फ बॉन्ड खरीदने और कैश कराने वालों की जानकारी दी, इस बात का खुलासा नहीं किया था कि किस डोनर ने किस राजनीतिक पार्टी को कितना चंदा दिया है। वहीं दोस्तों, आसानी से समझ लेते हैं 10 पॉइंट्स में कि चुनावी बॉन्ड क्या है, इलेक्टोरल बॉन्ड क्या है, आप किस तरीके से इससे प्रभावित होते हैं। दरअसल दोस्तों, SBI के चेयरमैन को गुरुवार यानी कि 21 मार्च को शाम 5 बजे तक बॉन्ड से संबंधित सारी जानकारी साझा करनी होगी। इसमें बॉन्ड्स के यूनिक नंबर की जानकारी भी शामिल होनी चाहिए। दूसरा पॉइंट है, SBI chairman को डाटा देने के बाद Supreme Court में हलफनामा देना होगा। चुनाव आयोग ये डाटा मिलते ही अपनी वेबसाइट पर सार्वजनिक करेंगे। दोस्तों, इलेक्टोरल बॉन्ड से सबसे ज्यादा 6060 करोड़ रुपए भाजपा को मिले हैं। तृणमूल कांग्रेस दूसरे नंबर पर है जिसे 1609 करोड़, इसके बाद में कांग्रेस 1421 करोड़, बीआरएस 1214 करोड़, बीजेड 775 करोड़, डीएमके छह करोड़, वाईएसआर कांग्रेस 337 करोड़, तेलुगु देशम पार्टी 218 करोड़, शिवसेना एक करोड़ और राजद को बहत्तर पॉइंट पचास करोड़ रुपए इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए मिले हैं। वहीं दोस्तों, चंदा देने वाली टॉप कंपनीज की बात करें तो इसमें सबसे ऊपर नाम आता है फ्यूचर गेमिंग और होटल सर्विसेज की सर्विसेज पीआर का, जिसने तेरह सौ अड़सठ करोड़ का चंदा दिया है। वहीं दोस्तों, मेगा इंजीनियरिंग दूसरे नंबर पर है, इसने नौ सौ छियासठ करोड़। इसके अलावा quick supply chain private limited ने 410, वेदांता लिमिटेड ने 400, हल्दिया एनर्जी लिमिटेड ने 377, भारतीय ग्रुप ने दो Excel mining and industries limited ने 224, western UP power transmission company ने 220, मदन लाल लिमिटेड ने एक करोड़। दोस्तों मजे की बात तो यह है कि इनमें कुछ ऐसी कंपनियां भी है जिनका प्रॉफिट तो मात्र दो करोड़ रुपए है, लेकिन उन्होंने 100 करोड़ तक का चंदा दिया है। ऐसे में दोस्तों यहां पर शक की सुई सीधे जाती है कि जिस कंपनी का प्रॉफिट ही कम है वह चंदा कैसे दे सकती है। वैसे दोस्तों इस बारे में आपके क्या विचार है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। साथ इस तरह की खबरों के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।